हे गाइज वेलकम बेग एगर फिर्श आपको श्वागत एक न्यू जॉब आफडेट पर यह जॉब आफडेट आ रही है आपका ओडिनेक्स फेक्टरी के तरफ से जो आपका मिनिष्टि ऑफ डिफैंस के अंतर्गत आता है इसमें आप लोग लिए वेकेंसी निकल के आया है बीटेक और डिपलोम के लिए बहुत सारे ब्राइज को यहां पर मुखा दिया गया है डिटेल बात करेंगे कितने यहां पर ब्राइज को मुखा दिया गया और कौन-कौन सेलरी मिलने वाला तो चलते इसका ओफिस्यल नोटिफिकेशन पे और आपको पूरा डीटेल में बताते हैं देखे दोस्तों इसी तरह जोब अपड़ेट पाना चाहते तो प्लीज चनल को सब्सक्राइब कर जिए बैल आकन को अर्ण कर जिए ताकि आगे भी जैसे को जोब आ आपका हेवी वहिकल फैक्टरी जो कि चेन्ने के तरफ से निकल के आ रहा है ओर इने क्या बोला था यह मिनिस्ट्री आफ डिफेंस के अंतर गाता इसमें बात करेंगे तो नोटिफिकेशन निकाला गया एप्रेंटिस्प के लिए 22 और 23 के लिए अंडर अप्रेंटिस्प द पर भरतिया आने वाली है तो आप लोगों को बहुत ही ज्यादा हेल्प करेंगे उस समय जॉब लेने पर जरूरे अप्लाइक कर दीजेगा देखे पास आउट की बात करें तो अच्छे का से हैं पर इस्टूएंट को मौका देगा यह आप 19-20 और 21 में पास आउट हो तो आ गया है यानी सीट रखा गया है सिवील वालों के लिए 15 और ऑटोमोवाई给 रखा गया है δौट ही टोटल एक सोचार से यहां पर रखा गี can तो चलिए आगे बात करते हैं पर डिप्लोमा लोग के लिए तो ध्यांदी जी का डिप्लोमा के लिए भी अच्छा का सी यहां पर सीट रखा गया है इसमें आप लोग के लिए मेकनिकल के लिए 50 सीट बट यहां पर electrical and electronics के लिए 30 सीट रखा गया, computer के लिए सिर्फ 7 सीट रखा गया, civil के लिए 5 सीट और automobile के लिए 18 सीट, इसमें टोटल 110 सीट रखा गया, इसमें आपका stipend 8000 होगा, इसका भी आपका training एक सल का चलने वाला है, चलिए अब आगे बात करते हैं, qualification की और, देख लिए, जो graduate apprentice है, आपका degree होना चाहिए, engineering का, ठीक है, full time होना चाहिए, ठीक है, तो अराम से आप apply कर शक्ति हो, वहीं बात करेंगे, technician, diploma, apprenticeship का, तो आपका diploma होना चाहिए, जो भी है, ब्रांच देखे राखा है, full time आपका होना चाहिए, अब बात करेंगे दोस्तों, selection process के बर्बंदी के, selection process आप लोग का merit के अनुसार होगा, कि आपने BTEC और diploma में कितना आपका percent है, उसी हिसाब से आप लोग के हैंपे selection होगा, और selection के बाद यहां पर कोई भी interview नहीं होगा, सीधे आपका documents verification होगा, जो कि आपका अवादी चन्ने में होने वाला, तो देख लिजिए, यहां पर बात करेंगा, तो interview का कोई जहां मिला नहीं है, तो आराम से अप इसको apply कर दीजिएगा, ठीकिया, चलिए आप बात करते हैं कि इसको apply किस तरह करना है, सबसे पहले आपको NTS में registration करना होगा, registration कर लेने के बाद आपको login करना होगा, login करने के बाद आपको establish request menu में जाना होगा, देखें यहां पर establish number देखे रखाया, इसको आप copy कर लिजिएगा, उसका बाद आपको upload resume करना होगा, ठीक है, उसका बाद click apply and उसका बाद यहां पर apply हो जागा, और यहां पर कुछ important date देखे रखें हैं, पूरा detail के साथ, तो देख लिजिएगा, आप कब दक online apply कर सकते हो, ठीक है, तो 10-6, 2022 से start हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद last date आपका कब है, तो 25-6, 22 और last date applying का कब है, तो देख लिजिए 5-7, 22 रखा गया है, और कब दक यहां इसका declaration कर देंगे, पूरा यहां पर schedule देखे रखा है, तो जरूर अप्लाइ कर जिएगा, यदि आप एक साल का आप ट्रेनिंग करना चाहतो, या आप यहां से apprenticeship करना चाहतो, क्योंकि यह आपका ministry of defense के अंतरगात आता है, और बहुत ही जल्द इसका आपका बात करेंगे, तो इसका vacancy आने वाला है, बात करेंगे तो ओर्डिनेस फेक्ट्री का, तो आई होप आज का job update को अच्छा लागा, तो प्लीज वीडियो को like, चैनल को subscribe कर जिए और अपने दो update के साथ तब दक लिए, चैनल तो बंदे मात रहाँ,